हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK RANKER GURU में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फिफ्टी नहीं टॉप थर्टी क्वेश्चन के बारे में, जो कि Biharpolice एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पारित होने वाला अंतिम देश कौन सा है? तो अंतिम देश कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जापान। अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा समताप मंडल में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत तक के समुद्री मार्गों की खोज किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वास्को डी गामा। अगला क्वेश्चन है, भारत, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Dada Bhai Naoroji, option number B. अगला क्वेश्चन है, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, प्राकृतिक संसाधन, पूंजी निर्माण, बाजार का आकार। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय किससे निर्मित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसी श्रमशील गतिविधि द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा आपूर्ति की जाती है। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका राइट आंसर होगा जिनेवा में है। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तक जा सके? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 36 से 45 डिग्री का कोण। अगला क्वेश्चन है, कथकली शास्त्रीय नृत्य किस राज्य में शुरू हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल में शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिरोशिमा में फेंका गया था, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, युआन किस देश की राष्ट्रीय मुद्रा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन की मुद्रा है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फुटबॉल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूफियों के गुरु।
अगला क्वेश्चन है, शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तारीख रेखा कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 180 डिग्री देशांतर। अगला क्वेश्चन है, सुनामी का मुख्य कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्री सतह पर भूकंप। अगला क्वेश्चन है, भारत का केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरलैंड से लिया गया था, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Bhimrao Ambedkar, option number B. अगला क्वेश्चन है, भारत की आत्मा गांव में निवास करती है, यह कथन किसका है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Mahatma Gandhi. अगला क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा सन 1933 ईस्वी तक संपादित समाचार पत्र का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Young India, option number D. अगला क्वेश्चन है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Gopal Krishna Gokhale. अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा निम्न में से किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजगुरु। अगला क्वेश्चन है, वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान के अजमेर में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, मोती मस्जिद निम्न में से किस नगर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आगरा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर, दिल्ली, मथुरा और उज्जैन में जंतर मंतर के नाम से वेधशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Sawai Raja Jai Singh. अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का कौन सा शासक नहरों, जलाशय, झीलों और सिंचाई सुविधाओं के लिए सुविख्यात है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Firoz Shah Tughlaq. अगला क्वेश्चन है, पंजाब की एक मुख्य नकदी फसल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जूट।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम टॉप थर्टी क्वेश्चन कवर किए हैं जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद फ्रेंड्स।